दोस्तों, आज के वीडियो में है आपके लिए एक और बहुत इंटरेस्टिंग गेम जिसका नाम है thetan arena और ये free 2 play है। आप इसमें बिना कुछ पैसा खर्चे भी आप इस गेम को खेल सकते हैं, यहाँ पे अर्निंग कर सकते हैं। हालांकि अगर आप कुछ इन्वेस्ट करते हैं तो वो आप अपनी अर्निंग वहाँ से बढ़ा सकते हैं। बट गुड थिंग इज़ कि कोई आपको स्पेंड करने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में आप गेम खेल के यहाँ पे अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। कितनी अर्निंग जनरेट कर सकते हैं ये डिपेंड करेगा कि आप गेम को कैसे खेलते हैं। बट आज के रेट्स के हिसाब से जो कॉइन आपको मिलेंगे जब आप गेम खेलेंगे तो आप एक सीज़न में मैक्सिमम यहाँ पर हज़ार डॉलर के आसपास कमा पाएंगे, जो बहुत सही चीज़ है। अगर आप फ्री में गेम खेल रहे हैं तो आप आसानी से यहाँ पर हज़ार डॉलर के आसपास अर्न कर सकते हैं एक सीज़न के अंदर। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप मैं आपको दिखाऊं तो सीज़न जो चलेगा 56 डेज़ के बाद ये एंड हो जाएगा। बट इस सीज़न के अंदर जो आप पॉइंट्स यहाँ पे गेन करेंगे, जो टी एच सी टोकन्स हैं जो आप अर्न करेंगे, और ये अगर आप हायर लेवल्स तक पहुंच जाते हैं तो हर एक लेवल पे आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ आपको टी एच सी मिल रहा है, पर इसको आप अक्यूमुलेट करते रहेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली आज के रेट्स के हिसाब से हज़ार डॉलर आप एक सीज़न के अंदर फ्री में खेल कर कमा पाएंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अब पूरे मैकेनिक्स जानने के लिए वीडियो ज़रूर एंड तक देखिए, और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप लोगों को ये जान के काफ़ी खुशी होगी कि इस टाइप के हम गेम्स पहले भी कई बार कवर कर चुके हैं। Blockchain Games की एक प्लेलिस्ट है जहाँ पे 46 वीडियोस आपको मिल जाएंगे और इसमें क्रिप्टो से रिलेटेड, NFT से रिलेटेड काफ़ी सारे Blockchain Games हैं जो मैंने पहले भी रिव्यू किए हैं और लोगों ने उन गेम्स में खेल के काफ़ी अच्छी अर्निंग भी करी है। तो आगे कोई भी अर्निंग अपॉर्चुनिटी आप ना मिस करें, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही साथ दबा दीजिए बेल नोटिफिकेशन आइकन ताकि आपको इंस्टेंट अपडेट मिले जैसे ही मेरा कोई वीडियो लाइव हो। तो गेम में मैं आपको लेके चलूँगा। सबसे पहले एक बार नज़र डाल लेते हैं वेबसाइट पर, पर उससे पहले thetan arena के यहाँ पे दो कॉइन्स हैं, एक है टी एच सी और दूसरा है टी एच जी। तो जो टी एच जी है ये एसेंशियली एक गवर्नेंस टोकन है जो अभी सोलह डॉलर के आसपास प्राइस चल रहा है और यहाँ पे टोटल जो सप्लाई है इस टोकन की वो है 420 मिलियन कॉइन्स की। तो इस टोकन की यहाँ पे फिक्स सप्लाई है, मैक्सिमम कैप है। बट जो दूसरा कॉइन है टी एच सी, ये बेसिकली अगर आप एक्सी इन्फिनिटी को जानते हैं तो एस एल पी जैसे आप अर्न करते हैं वो अनलिमिटेड है। बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे टी एच सी आपको गेम खेलने पर, जीतने पर यहाँ पे टी एच सी आपको अर्निंग होती है और इसकी सप्लाई भी अनलिमिटेड है। फिलहाल इसका प्राइस चल रहा है लगभग 49 सेंट्स। और यही टोकन जो मैंने आपको दिखाया गेम के अंदर आप जीतते हैं डिपेंडिंग ऑन आप कौन सी रैंक्स यहाँ पर अचीव करते हैं। तो ये हो गए गेम के टोकन्स। अब देखते हैं वेबसाइट पर एक बार नज़र डालते हैं तो ये एंड्रॉयड पर, आईओएस पर और पीसी पर अवेलेबल है, तो किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप इसको खेल सकते हैं। फुली फंक्शनल यहाँ पे गेम है जो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा। बट उससे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, 2.6 मिलियन प्लेयर्स यहाँ पे अभी टोटल हो चुके हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो नीचे स्टैट्स आ रहे हैं, तो 2.6 मिलियन प्लेयर्स यहाँ पे ऑलरेडी इस गेम को इंस्टॉल कर चुके हैं और गेम खेल रहे हैं, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ी चीज़ है क्योंकि ये ऑलमोस्ट एक्सी इन्फिनिटी के लेवल के नंबर ऑफ़ प्लेयर्स हैं। अब एक्सी इन्फिनिटी में जैसे आपको मालूम है कि आपको एक्सीज खरीदने पड़ते हैं, इन्वेस्ट करनी पड़ती है, बट यहाँ पे आप इसको फ्री में भी गेम में स्टार्ट कर सकते हैं। काफ़ी सारे बैटल मोड्स हैं इसके अंदर, सोलो मोड भी है, तो वो सब आपका गेम प्ले है इसके अंदर। गेम प्ले के कुछ यहाँ पे एग्जांपल्स दिए हुए हैं, आप यहाँ पे आके वीडियोस देख सकते हैं, जैसे बैटल रॉयल है और उसके बाद सोलो गेम प्ले है, डुओ गेम प्ले है, उसके बाद डेथ मैच आ जाता है। तो काफ़ी सारे मोड्स हैं, तो काफ़ी फ़न टू प्ले गेम है अगर आप इस टाइप के गेम्स जो हैं वो पसंद करते हैं। अब यहाँ पे हीरोज़ का कंसेप्ट है, यानी कि जो एन एफ टीज़ हैं वो फ़िलहाल यहाँ पे हीरोज़ हैं। थीटन कॉइन के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, थीटन जेम के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, जो दो कॉइन्स हैं। कोर टीम में यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब इंटरेस्टिंग चीज़ है एक और देखने वाली, इनका रोड मैप। अब रोड मैप में आप देखेंगे कि फ़िलहाल हम हैं क्यू फोर ट्वेंटी ट्वेंटी वन यानी कि माइलस्टोन टू में। यहाँ पे बीटा टेस्टिंग हो चुकी है, यहाँ पे ऑफिशियल लॉन्च हो चुका है, स्पेशल इवेंट्स और हीरो रेंटल अभी आने वाला है। बट आगे का रोड मैप यहाँ पे इनका और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि यहाँ पे गिल्ड गेम प्ले आ जाता है, 42 प्लेयर्स का बैटल रॉयल आ जाता है यहाँ पर। इसके बाद क्यू टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू में यहाँ पे पेट्स का सिस्टम भी लॉन्च होगा और स्टेकिंग भी लॉन्च होगी। फिर क्यू थ्री में आपके गिल्ड वॉर्स आ जाएंगे, कोऑप मोड्स आ जाएंगे, टूर्नामेंट स्टार्ट हो जाएंगे क्यू फोर तक, बैटल पास, डोनेशन सिस्टम। तो इफेक्टिवली अगले साल एंड तक आपका मेजॉरिटी जो गेम है वो फुली रेडी हो जाएगा in terms of number of events और फीचर्स। अभी हम यहाँ पर माइलस्टोन नंबर टू पर हैं। इन्वेस्टर्स एंड पार्टनर्स आप देख सकते हैं काफ़ी ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग हैं। एनिमोका ब्रांड्स हैं, कार्डिया वेंचर्स हैं, यहाँ पे ए यू ट्वेंटी वन कैपिटल है, कायरोज वेंचर्स हैं, तो काफ़ी बड़े नाम हैं, स्पार्क डिजिटल कैपिटल, तो इन्वेस्टमेंट इनके पास है। गेम बिल्कुल डिसेंट है, पूरा फुली फंक्शनल प्रोडक्ट है जो आप अभी भी डाउनलोड करके खेल सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब गेम में जाने से पहले एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ मार्केट प्लेस, जहाँ पर आप यहाँ पे हीरोज़ खरीद सकते हैं। बट ये मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आप गेम स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले फ्री से खेलना स्टार्ट करिए। जब आपको लग जाएगा कि आप गेम में विन कर रहे हैं तब यहाँ पे सेंस बनेगी कोई ना कोई हीरो परचेज़ करने की। क्योंकि एक जो सबसे बड़ी लिमिटेशन मुझे लगी है हीरोज़ परचेज़ करने में वो ये है कि जैसे मान लीजिए आपने कोई हीरो परचेज़ किया, यहाँ पे सॉर्ट कर लेते हैं, चीपेस्ट जो अभी अवेलेबल हीरो है यहाँ पर 154 USD के आसपास अवेलेबल है यहाँ पर। तो इसको एक बार खोल के देखते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे कुछ स्टैट्स लिखे हैं, बट नीचे अगर आप नज़र डालेंगे तो यहाँ पे लिखा है जी टी एच सी बैटल्स, यहाँ पे लिखा है 72 आउट ऑफ 223। तो जो सबसे बड़ी कमी है और जिसके सराउंडिंग काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जो क्लियरली अभी तक गेम में आंसर नहीं किए गए हैं, वो ये है कि यहाँ पे जो मैक्सिमम लिमिट है यानी कि 223 बैटल्स ये वाला हीरो मैक्सिमम खेल सकता है और उसके अंदर वो जी टी एच सी यानी कि टोकन जो है टी एच सी टोकन वो अर्न कर सकता है। यानी कि 223 जब बैटल्स कंप्लीट हो जाएंगी तो ये हीरो के साथ आप जितना मर्जी और खेलेंगे आपका टी एच सी अर्निंग वहाँ पर स्टॉप हो जाएगा। तो इफ़ेक्टिवली जो आपका हीरो है वो एक पॉइंट के बाद यहाँ पे अर्निंग बंद कर देगा और आपको अगर अर्निंग अपनी टी एच सी टोकन्स की कंटिन्यू रखनी है तो आपको नया हीरो परचेज़ करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे एक काफ़ी बड़ा मुझे ड्रॉबैक लग रहा है फ़िलहाल यहाँ पे हीरो परचेज़ करने का, और ये आपको तभी करना चाहिए जब आप काफ़ी कंफर्टेबल हैं कि आप यहाँ से इतने गेम्स जीत रहे हैं इस हीरो को बाय करने के बाद, जिससे आपकी जो अर्निंग है वो वाकई में इंक्रीज़ हो रही है, ना कि आप यहाँ पे पैसे वेस्ट कर रहे हैं और आपकी उतनी अर्निंग भी नहीं हो रही। तो इसीलिए स्टार्टिंग में मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आपको हीरो परचेज़ करें। हो सकता है आगे जाके हीरोज़ जो पूरे अपनी बैटल्स कंप्लीट कर लें उनके लिए कुछ और नए फीचर्स इंट्रोड्यूस कर दें, बट वो अभी क्लियर नहीं है, उस पर अभी क्लैरिटी नहीं है, तो इसलिए अभी इसको आपको अवॉइड करना चाहिए। अगर आप फिर भी डिसाइड करते हैं कि आपको हीरो परचेज़ करना है, आप अपनी अर्निंग यहाँ पे इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको ध्यान देना है यहाँ पे टेबल पर यहाँ पे हीरोज़ की टी एच सी बैटल्स लिखा हुआ है कि कितनी अर्निंग आप कर सकते हैं। तो अगर आप कॉमन टाइप का यहाँ पे हीरो लेते हैं और उसकी स्किन रेयरिटी डिफ़ॉल्ट है तो आप यहाँ पे 227 मैक्सिमम बैटल्स खेल सकते हैं, जैसे मैंने आपको प्रीवियस स्क्रीन में दिखाया। और डेली आप बैटल्स यहाँ पे 12 ही कर सकते हैं, यानी कि 12 बैटल्स में आप टी एच सी अर्न कर पाएंगे एक दिन में, और मैक्सिमम आप 227 बैटल्स ही उस हीरो के साथ खेल पाएंगे। अब हीरोज़ ओन करने का यहाँ पे एडवांटेज है, क्योंकि यहाँ पे जो आपको बैटल रिवॉर्ड्स मिलेंगे वो यहाँ पे डिपेंड करेंगे कि आप गेम जीतते हैं और आपके पास कौन सा हीरो है। तो कोई भी गेम अगर आप जीतते हैं हीरो खरीदने के बाद, तो आपको पर विन यहाँ पे 6 टी एच सी मिलेगा एज अ बोनस। अगर आप गेम हार भी जाते हैं तब भी यहाँ पे आपको एक टी एच सी दिया जाएगा। उसके अलावा बोनस आपको मिलेगा डिपेंडिंग ऑन आपके हीरो की रेयरिटी कितनी है। जैसे लेजेंडरी और एपिक वाले हीरोज़ में आप देख सकते हैं कि हर एक विन पर आपको बोनस मिल रहा है, यहाँ पे तेईस टी एच सी मिल रहा है, यहाँ पे पाँच मिल रहा है, यहाँ पे one point one four five मिल रहा है। तो इस तरीके से हीरोज़ खरीदने के बाद अपनी अर्निंग्स इंक्रीज़ कर सकते हैं। बट आपको ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आपने हीरो लिया है तो आप definitely majority of the games जो हैं वो जीतेंगे, ताकि आपको ये बोनस मिले। बाकी डिटेल में गेम के मैकेनिक्स वगैरह आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। तीन टाइप के यहाँ पे हीरोज़ हैं, टैंक हो गया, असैसिन हो गया और मार्क्समैन हो गया। हर एक की अपनी अपनी डिफरेंट क्वालिटीज़ हैं, जो भी आपको बेस्ट सूटेड है वो आप यहाँ पे आके उसे खेल सकते हैं। जब आप गेम स्टार्ट करते हैं फ्री में तो आपको यहाँ पे तीन हीरोज़ फ्री में दिए जाते हैं जिनसे आप गेम खेल सकते हैं, बट वहाँ पे आपको ये बोनस अर्निंग्स वगैरह नहीं होगी। वहाँ पे जो मैंने आपको शुरू में फ्री अर्निंग्स दिखाई थी सिर्फ वही होंगी। अब गेम में जाने से पहले एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, जो भी आपकी अर्निंग होगी विद इन द गेम उसकी कुछ लिमिटेशंस हैं आपके विड्रॉ करने पर।
आप एक साथ उनको विड्रॉ नहीं कर सकते। तो वो देखने के लिए अगर आप यहाँ पे जाएंगे अपने वॉलेट में, जैसे आप देखेंगे यहाँ पर मेरे पास फ़िलहाल जो मैंने गेम्स जीते हैं यहाँ पे मुझे 16 टी एच सी कॉइन जो हैं वो इकट्ठे हो गए हैं, जिनकी वैल्यू अभी सेवन पॉइंट एट फोर डॉलर्स है। पर अगर मैं यहाँ पे क्लेम पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक टाइम पे मैं मैक्सिमम 60 टोकन्स ही यहाँ से निकाल सकता हूँ। और दूसरी चीज़, क्योंकि मैं फ्री प्लेयर्स के साथ गेम खेल रहा हूँ तो मुझे मिनिमम रैंक अचीव करनी पड़ेगी यहाँ पे bronze one to start claiming your token. तो जब तक मैं ब्रॉन्ज वन रैंक तक नहीं पहुँचता, जब तब तक मैं यहाँ पे अपने टी एच सी जो है वो विड्रॉ नहीं कर पाऊँगा। बट ये लिमिटेशन यहाँ पे हट जाती है अगर मैं मार्केट से कोई भी हीरो परचेज़ कर लेता हूँ तो यहाँ पे ये लिमिटेशन मेरी हट जाएगी। जैसे ही मैंने मार्केट में कोई ट्रांजैक्शन करी तो मैं इमीडिएटली अपने टोकन्स को विड्रॉ कर पाऊँगा। बट एक चीज़ और आपको ध्यान देनी है कि अगर आपका नया अकाउंट है तो 12 दिन का वहाँ पे कूलिंग ऑफ पीरियड है, ट्वेल्थ डे के बाद ही आप अपने टोकन्स विड्रॉ कर पाएंगे। और एक बार जो आपके मैक्सिमम यहाँ पे टोकन्स जो आप विड्रॉ कर लेते हैं उसके बाद आपको 48 आवर्स वेट करना पड़ेगा बाकी के टोकन्स धीरे धीरे विड्रॉ करने में। तो एक तरीके से यहाँ पे अच्छा है, यहाँ पे जो एक फ्लड ऑफ टोकन्स है, हर एक कोई बंदा विड्रॉ करेगा, वो मार्केट में नहीं सेल करेगा, उसको एक स्टेबिलिटी लाने के लिए प्राइस में यहाँ पे इन्होंने ये कंट्रोल मैकेनिज्म्स डाले हैं, जो कि डेफिनेटली एक अच्छा स्टेप है। बट ये सब जानना आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि आप यहाँ से इमीडिएटली अगर आप सोचें कि पूरा अर्न करके इमीडिएटली रोज़ के रोज़ यहाँ पे कैश आउट करते रहेंगे तो वो पॉसिबिलिटी यहाँ पे नहीं होगी। आपको धीरे धीरे करके यहाँ पर जो आपका कैश आउट है वो मिलेगा। बट जो भी मिल रहा है आपको वो काफ़ी सब्सटैंशियल है, क्योंकि उसके लिए आपको कोई भी पैसा यहाँ पे खर्च करना नहीं पड़ रहा, क्योंकि आप फ्री में भी ये अर्निंग कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये तो हो गई गेम की सारी डिटेल्स। अब एक बार आपको दिखा देता हूँ मैं गेम कैसा है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मेरा फ्री वाला जो हीरो, जो आपको फ्री में भी दिया जाएगा। तीन हीरोज़ जैसे मैंने बताया आपको यहाँ पे मिलते हैं जैसे ही आप गेम स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो नॉन जी टी एच सी लिखा हुआ है, यानी कि फ्री वाले जो यहाँ पे हीरोज़ हैं वो कोई टी एच सी अर्न नहीं कर सकते बैटल्स खेल के। और उसके बाद बाकी जो है जो आप नॉर्मल गेम खेलेंगे उसमें आप अर्न कर पाएंगे, बट जो एडिशनल बोनसेस वगैरह हैं वो ये हीरोज़ नहीं अर्न कर पाएंगे। तो यहाँ से आप कोई भी जो हीरो है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं मान लीजिए ये सिलेक्ट कर लिया, इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे लिखा है विन बोनस कोई भी नहीं है क्योंकि ये पेड वाला हीरो नहीं है, ये NFT नहीं है, ये फ्री हीरो है। अब जो भी आप यहाँ पे nft heroes वगैरह खरीदेंगे उनको आप अपग्रेड भी कर सकते हैं, उनके और स्किल्स वगैरह अपग्रेड कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दी हुई हैं कि क्या टोकन्स यूज़ करके आपको अपग्रेड करना है, और उससे कुछ ना कुछ यहाँ पे आपके स्किल्स इंक्रीज़ हो जाएंगे जिससे आपको एडवांटेज मिलेगा फाइट में। तो ये सब इन गेम मैकेनिक्स हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे बेसिक बता रहा हूँ। और एक बार आपने यहाँ पे हीरो सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे टाइप के मैचेस हैं जो आप यहाँ पे आके खेल सकते हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताए थे। आप चाहें तो यहाँ पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे अलग से एक चैम्बर दिया है। तो मान लीजिए मैंने इसको अगर क्लिक किया, यहाँ पे मैं करूँगा रेडी, तो रेडी करते ही यहाँ पे गेम स्टार्ट कर देगा। यहाँ पे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे आपको बेसिकली दो ही कंट्रोल्स हैं। एक तो आपका मूवमेंट वाला कंट्रोल है जो आपको यहाँ पे मूव करवाएगा, दूसरा आपको यहाँ पे फायरिंग वाला है। तो ये आप देख सकते हैं कि ऐसे आपको फायरिंग करनी है और मूवमेंट यहाँ पर करनी है। तो ये प्रैक्टिस सेशन है। ऐसे ही गेम भी नॉर्मल होगा और अलग-अलग जो डिफरेंट मोड्स हैं वो चलते रहेंगे। तो इस तरीके का ये गेम है। अगर आपको इस टाइप के गेम्स पसंद है तो डेफिनेटली आप इसको एंजॉय करेंगे, और अगर आप एंजॉय करते हैं तो यहाँ पे अच्छी खासी आपकी अर्निंग भी हो जाएगी। तो इसको हम करते हैं यहाँ पर एग्जिट और बाकी सारा मेन्यू देखते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये आपकी रैंकिंग है। जैसे जैसे आप स्टेप्स कंप्लीट करते रहेंगे वैसे वैसे यहाँ टिक मार्क लगता रहेगा, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पे जेम्स मिलते रहेंगे, यहाँ पर टोकन्स आपके अनलॉक होते रहेंगे। फिलहाल जैसे मैंने आपको सीज़न बताया 56 डेज़ का है ये, और इसके बाद ये रीसेट हो जाएगा और सीज़न एंडिंग के बाद बाकी सारी चीज़ें जो रीसेट होंगी वो यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो ये हो गया सीज़न और आपकी हो गई यहाँ पर जो रैंकिंग है वो है। अब इसके बाद यहाँ पे आपके कॉइन्स हैं कि क्या आपने यहाँ पे अर्न कर लिया है, बट ये आपको मार्केट प्लेस में वॉलेट में दिख जाएंगे और उसको आप वहाँ पे जाके क्लेम कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको दिखाया। इसके बाद यहाँ पे आ जाता है स्किल। स्किल आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे स्किल्स हैं जो आपके हीरोज़ पे एप्लीकेबल हैं। डिफरेंट डिफरेंट आप ट्राई कर सकते हैं, ताकि अगर आप हीरोज़ खरीदते हैं तो उन स्किल्स को यूज़ करके आप अपने जो विनिंग चांसेस हैं उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी देख सकते हैं आप पूरे तरीके से यहाँ पे गेम ऑलरेडी डेवलप्ड है, काफ़ी स्मूथ है, और जो कुछ भी आप गेम में यहाँ पे अर्न कर रहे हैं वो आप शॉप में भी यूज़ कर सकते हैं। और शॉप में आप देख सकते हैं यहाँ पे पेमेंट हो रही है टी एच सी कॉइन्स में भी, और अपने हीरोज़ की जो स्किल्स हैं उनको अपग्रेड कर सकते हैं। तो ये हैं बेसिक्स इस गेम के। अब काफ़ी सारे मोड्स और भी हैं। अगर आप मेन यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आप अपने फ्रेंड्स को भी इनवाइट कर सकते हैं। यहाँ पे आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपके फ्रेंड्स एडेड हैं वो भी यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। हालांकि ये फीचर अभी एक्टिव नहीं है। तो ऑल इन ऑल काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसको गेम को डाउनलोड करिए और इसको खेलना शुरू करिए। अगर आपको अच्छा लगे तो डेफिनेटली आप अच्छी खासी यहाँ पे अर्निंग कर सकते हैं। देख सकते हैं कितने सारे लेवल्स हैं, और अगर आप ये सीज़न में यहाँ पर पहुँच जाते हैं मास्टर लेवल तक तो आपके यहाँ पे हज़ार डॉलर के आसपास करंट रेट्स के हिसाब से अर्निंग हो जाएगी। तो ये था दोस्तों मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।